दोस्तों, ये है 50 वाट का डीसी MCPCB और ये है 50 वाट का एसी MCPCB। दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है और कौन सा लगाने से आपको ज़्यादा ब्राइटनेस देखने को मिलेंगे। ब्राइटनेस का मतलब ये है कि रोशनी, जब आप किसी भी एलईडी के अंदर ये दोनों में से कोई एक को लगाओगे तो किसमें सबसे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेंगे, उसी चीज़ के बारे में बात करेंगे। जो लोग टेक्नीशियन फील्ड में काम करते हो या नया टेक्नीशियन बनना चाहते हो उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है ये वाली वीडियो, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि जब भी कोई भी 50 वाट का बल्ब एलईडी बल्ब खराब हो जाती है तो उनको बहुत सारे लोग फेंक देते हैं और उसका कीमत भी बहुत ही ज़्यादा होते हैं। और ख़ास करके जो 50 वाट का एलईडी बल्ब है ना, ये ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है मेले के अंदर, जो दुकानदार होता है वो दुकानदार ज़्यादातर इस्तेमाल करते हैं। तो उनको रिपेयर करने के लिए जो सामान मार्केट से मिलती है उसके बारे में टोटल जानकारी आज की इस वीडियो के ज़रिए आपको मिलने वाला है। तो आपको पहले से ही इस वाली MCPCB के बारे में पता होगा, क्योंकि हमारे पास लगभग दो साल से यही वाला MCPCB मौजूद था और बहुत सारे लोग हमारे वेबसाइट से खरीदे भी होंगे। तो इसके अंदर बेसिकली क्या होता है कि इसको चलाने के लिए हमें अलग से एक ड्राइवर की ज़रूरत होती है। जैसे कि आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे और हाई क्वालिटी वाला ये 50 वाट LED Bulb के लिए ये हमारा ड्राइवर है। ये ड्राइवर क्या करेगा कि इसके अंदर 230 वोल्ट हमें इनपुट करना होता है और उसके बाद यहाँ से आउटपुट का जो वोल्टेज होता है 50 वाट का पावर के साथ ये हमें यहाँ पे जोड़ना होता है, जिसके बाद ही हमें इसके अंदर से रोशनी देखने को मिलता है। लेकिन अगर हम बात करें ये वाली MCPCB की, और एक्चुअल में दोस्तों इसके अंदर हमें कोई भी अलग से ड्राइवर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे देख रहे होंगे यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर दिया हुआ है, एक फ्यूज लगा हुआ है, एक कॉयल लगा हुआ है और एक छोटा सा ड्राइवर ऐसी लगा हुआ है। कुछ छोटे छोटे रेजिस्टेंस लगा हुआ है, दो पीस और एक छोटा एक बड़ा, दो कैपेसिटर लगा हुआ है। ये कैपेसिटर किस लिए इस्तेमाल किया गया है यह भी मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन सबसे बड़े वाला जो कैपेसिटर, आप यहाँ पे इसका अगर वैल्यू देखोगे तो यहाँ पे 400 वोल्ट 12 यूएफ यहाँ पे आपको इसका वैल्यू देखने को मिलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि ये इनपुट सेक्शन के अंदर ये वाली कैपेसिटर लगा हुआ है। तो जैसे ही इसके अंदर 230 वोल्ट एसी सप्लाई इनपुट होगा, उस एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक ब्रिज रेक्टिफायर बनाया गया है और इस ब्रिज रेक्टिफायर से जब भी हमारा सिग्नल आउटपुट होगा 300 वोल्टेज के आसपास, तो उस 300 वोल्टेज को स्टेबल करने के लिए, ताकि हमें एलईडी के अंदर से कोई भी फ्लिकरिंग जैसा प्रॉब्लम ना देखने को मिले, इसलिए हमें इनपुट पर ये वाला कैपेसिटर को इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद एक फ्यूज के माध्यम से यहाँ पे देखिए एक छोटा सा ड्राइवर लगाया गया है। ये अपने वोल्टेज के हिसाब से क्या करेगा, ये सारे एलईडीज को ग्लो करेगा। उसके साथ ही साथ आउटपुट में भी स्टेबल रहने के लिए वोल्टेज को यहाँ पे एक छोटा सा कैपेसिटर लगाया गया है। इसका अगर हम वैल्यू की बात करें तो यहाँ पे 400 वोल्ट 2.2 का कैपेसिटर लगाया गया है। यानी कि इस MCPCB को इस तरीके से बनाया गया है, जब हम इसको किसी भी एलईडी बल्ब के अंदर इस्तेमाल करेंगे या यूज में लेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हमें इसके अंदर से परफॉर्मेंस निकाल के आएंगे। ज़बरदस्त तरीके से मतलब क्या है कि इसके अंदर जो रोशनी है वो तो आपको 50 वाट का रोशनी देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ये भी हमें देखना होता है कि ये कितना दिन तक चलेगा। कई बार आपने देखा होगा कि एलईडी के अंदर इसको लगाने के बाद ये जल्दी खराब हो जाती है, ज़्यादा गर्म होने के वजह से, तो उसको भी यहाँ पे ध्यान में रखा गया है। जब इसको किसी भी जगह पे इस्तेमाल करोगे ना तो आपको लाइफ ज़्यादा मिलेंगे। लेकिन अगर हम बात करें ये D C M C P C B का, तो इसका जाहिर सी लाइफ ज़्यादा है, इसमें से काफ़ी गुना ज़्यादा इसका लाइफ है, क्योंकि इसके अंदर जो यहाँ पे हीट सिंक के लिए ये जो पत्ते इस्तेमाल किया गया है ना एल्यूमिनियम का, ये बैक साइड, ये एल्यूमिनियम का फ्रेम ना ज़्यादा इसका थिकनेस ज़्यादा है, यानी कि मोटाई ज़्यादा है और इसका पतला थिकनेस इसका है, इसलिए जब हीट ऑब्जर्विंग की बात आएंगे तो ये ज़्यादा दिन तक चलेगा। लेकिन जो हमारे 50 वाट के बल्ब के अंदर जो हीट सिंक पहले से ही लगा हुआ रहता है, उसके साथ जब इसको अटैचमेंट कर दोगे ना तो इसका भी लाइफ आपको बहुत ही अच्छे खासा देखने को मिलेंगे। ये तो दोनों का फीचर्स के बारे में बात आ गई है। लेकिन अब अगर हम बात करें कोई भी खराब हुआ 50 वाट का एलईडी बल्ब के अंदर हमें ये वाला लगाना चाहिए या ये वाला, तो इसके अंदर आपको दो चीज़ डिपेंड करेगा। पहला चीज़ क्या डिपेंड करेगा कि आपको सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा कि 50 वाट के आपके एलईडी बल्ब के अंदर MCPCB खराब हुआ है या Driver. अगर MCPCB खराब हुआ है तो आप ये वाला MCPCB लेकर लगा दीजिए, अगर Driver खराब हुआ है तो आप Driver लगा दीजिए। लेकिन अगर दोनों चीज़ खराब हो चुका है और आपको सस्ते में इसको रिपेयर करना है या ठीक करना है तो उस कंडीशन में आप ये वाला लगा सकते हो। हमारे पास काफ़ी सारे मौजूद है, स्टॉक में आया है कभी दिन पहले ही, तो इसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाया था। बहुत सारे लोग इसको भी खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है, मैंने काफ़ी सारे वीडियोस के अंदर कमेंट देखा था, इसलिए मैंने बहुत सारे पीस, लगभग 100 पीस से ज़्यादा हमने इसको स्टॉक में कर लिया हूँ। तो जो लोग बहुत दिन से रिक्वेस्ट कर रहा था कि इस टाइप का MCPCB को स्टॉक में लाने के लिए, तो वो लोग अभी जाके हमारे वेबसाइट से ले सकते हो। तो चलिए दोनों का जो रोशनी है ना वो भी आपको चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको 230 वोल्ट लाइव इनपुट करेंगे और हम क्या करेंगे, इस Driver को मैं यहाँ पे सोल्डर कर लेता हूँ और सोल्डर करने के बाद दोनों के अंदर में 230 वोल्ट इनपुट करके दिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि किसके अंदर से आपको ज़्यादा रोशनी देखने को मिलेंगे। उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा लेना है। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हो कि दोनों MCPCB को हमने यहाँ पे रेडी कर लिया है इसको टेस्टिंग करने के लिए। तो ये जो DC MCPCB था इसके साथ हमने Driver का भी कनेक्शन कर लिया हूँ। अब यहाँ पे मैं 230 वोल्ट इनपुट करता हूँ। सबसे पहले तो मैं जो डायरेक्ट AC वाला MCPCB है 50 वाट का AC LED के अंदर, मैं इसके अंदर AC सप्लाई इनपुट करता हूँ। अभी मैं इसको सीरीज में चेक करूंगा तो ये देखिए हमारे पास सीरीज कनेक्शन यहाँ पे मौजूद है। तो यहाँ पे मैं टच करता हूँ, अब देखिएगा कि इसका आपको ब्राइटनेस या रोशनी कितना ज़्यादा आपको देखने को मिलेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको पता चल गया है कि इसका रोशनी कितना है। अब मैं इसका भी रोशनी आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
तो मेरे ख्याल से आपको दोनों का रोशनी पता चल गया है कि कौन सा आपको अच्छा रोशनी देखने को मिल रहा है किसके अंदर से, ये भी आप डिसाइड कर सकते हो आपने आप। मेरे आपको यही दिखाना था कि दोनों में से कौन सा अच्छा है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों देखिए, अगर मेरी अगर बात करें, मेरी अगर राय अगर आप सुनोगे तो मैं आपको कहूंगा कि इसके अंदर से ज़्यादा रोशनी आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि इसके अंदर से आपको ज़्यादा रोशनी देखने को मिलेंगे और इसका प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा है। जितने में आपको ये वाला मिलेंगे ना, उससे तीन गुना ज़्यादा आपको इन दोनों के अंदर देना पड़ेगा। इसलिए मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ कि किस कंडीशन में आपको कौन सा लेना चाहिए। आप ये वाली तब ले सकते हो जब आपका 50 वाट के LED Bulb के अंदर से सिर्फ और सिर्फ MCPCB खराब हुआ है तो आप ये वाला ले सकते हो। उसके अलावा अगर ड्राइवर खराब हुआ है तो उस टाइम आप ड्राइवर ले सकते हो। लेकिन आपका दोनों चीज़ खराब हो चुका है और सस्ते में आप उसको ठीक करना चाहते हो तो उस कंडीशन में आप ये वाला ले सकते हो। और मेरे ख्याल से ये वाला पीसीबी है ना, ये टेक्नीशियन के लिए बेस्ट है, क्योंकि आप इसको बहुत ही सस्ते में लेकर आप 50 वाट के LED Bulb के अंदर लगा के बहुत ही आराम से 50 वाट का LED Bulb को आप रिपेयर कर सकते हो। इवन अगर आपके पास 30 वाट का LED Bulb है ना, उसके अंदर आप ये वाली MCPCB को लगा दोगे तो जो ओरिजिनल जैसा आपको रोशनी ना, उससे भी ज़्यादा रोशनी आपको इसके अंदर से देखने को मिलेंगे और कस्टमर से आप ज़्यादा पैसा ले सकते हो। मेरे पास जितने भी 50 वाट का LED Bulb आते हैं ना, अगर उसके अंदर MCPCB और ड्राइवर दोनों खराब हो जाते हैं तो उसके अंदर मैं यही वाला लगा देता हूं, क्योंकि ये सस्ते में हो जाती है और कस्टमर को भी बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलता है, इसलिए मैं यही वाला लगाता हूँ। तो 50 वाट का LED Bulb को रिपेयर करने के लिए आपको कौन सा मॉड्यूल या कौन सा ड्राइवर को लगाना पड़ता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रहिए। और अगर आप इन तीनों में से कोई भी चीज़ खरीदना चाहते हो तो Deep Electronics Lab online store से खरीद सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.